आदर्णी बंदू ओम नमस्षिवाय एक शिव साधक श्री लक्ष्मी नारायन महाओर जी द्वारा देनिक नियूनतम शिव पूजा कितनी और किस प्रकार की जाए इस विशय पर एक वीडियो बनाने का अन्रोथ किया है आदर्णी महाओर जी द्वारा किया गया प्रशन अत्यंत महत्पूर्ण होकर सनातन धर्म का मूल है यद भी शिवा मिशन न्यास द्वारा संग्षिप्त शिव पूजा पद्धिती का प्रकाशन वर्ष 2010 से निरंदर किया जा रहा है और यह शिवा मिशन न्यास की वेबसाइट www.shivamission.in पर सर्च कर आप पड़ सकते हैं तता भी महाओर जी के अन्रोथ पर न्यूंतम दैनिक शिव आराधना पर एक वीडियो बाबा केलाशी के निर्देशन में निर्मित कर प्रसुत किया जा रहा है न्यूंतम दैनिक शिव आराधना को चार भागों में विवाजित किया गया है यदि आप चारों भाग पूर्ण करते हैं तो प्रते दिन आपके केवल 30 से 35 मिनट खर्च होते हैं तो आईए प्रतम चरण के विशय में जानते हैं यह चरण सुबह उठते ही शैन कक्ष में नित्त क्रिया के पूर्व प्रारंब होता है इस पूजा में आपको किवल 3 मिनट का समय लगता है नमबर एक 108 बार ओब नमस्चवाय महामंतर का मौन रहकर मन ही मन बिना वोस्ट एवं जिवा हिलाई जब करना है नमबर दो 6 बार 12 योतिर लिंग का इसमरण करते हुए उसका इशलोक मन ही मन उच्चारित करना है दुती चरण की पूजा प्राता काल की देनिक क्रिया से निवरत होकर इसनान एवं स्वलपाहार आदी लेकर प्राता 38 से 39 के मद्य करना चाहिए इस पूजा में आपको 20 से 25 मनट का समय लगेगा सर्व प्रतम आप एक आसन पर सुख पूरपक बैड़ जाएं तदो प्रांत भगवान शिव का द्यान इस प्रकार करें कल्यान दाता भगवान शिव कमल के आसन पर विराजमान है उनका मस्तक श्री गंगा जी तता चंद्रमा की कलासे शुशोवेत है उनकी बाई जांग पर आदिशक्ती भगवती उमा वेटी है वहां खड़े हुए बड़े बड़े प्रमत गण भगवान शिव की शुवा बढ़ा रहे हैं महादेव जी अपने चार हातों में मरग मुद्रा, टंक, वर तता अभई की मुद्राएं धारन किये हुए हैं इस प्रकार भगवान शिव का ध्यान करते हुए रुद्राक्ष की 108 दाने वाली माला पर कम से कम 6 माला ओम नमस्चिवाय महामंत्र का ध्यान पूरुपक जब करें तदो प्रांत, क्रमशा 27-27 बार, गणेश जी का मंत्र ओम गम गडपते नमा फिर स्वरश्वती जी का मंत्र ओम ए ओम और अंतमे महामित्युञ्य मंत्र का जब करना चाहिए इस प्रकार देनिक पूजा का दुतिय चरण यहां पूरुण होता है तुतिय चरण की पूजा का समय सायंकाल 7 बजे से 8 बजे के मद्ध होना चाहिए यह पूजा आपको अपने घर पर जैसा भी पूजा का इस्थान है जहां आप अपने इस्टदेप भगवान शिव को परिवार सहीद विराजमान करते हैं कि आरती की जाना प्रतिदिन आवश्यक है इस आरती में आपको 5-7 मिनट का समय लगेगा सर्व प्रतम आप गणेश जी की इस्थुती जो भी आपको अच्छी लगती हो पूर्ण भाव से करना चाहिए तदो प्रांत मा दुरुगा की इस्थुती करें जो भी आरती आपके पास उपलब्दो दुरुगा जी की इस्थुती के बाद शिव पंचाक्षर इस्थुत्र का पाठ करना चाहिए यह तीनों इस्थुतियां आपको शिवा मिशन न्यास की वेवसाइट www.shivamission.in पर प्राप्त हो सकती है इस प्रकार तीन चरण की बूजा संपन होई दुती चरण में माला जब करते समय कुछ विशेश द्यान रखना आवशक है जैसे आसन ताप का कुचालक होना चाहिए माला को हिदय के निकट रखकर कपड़े से ढखकर या थैली में रखकर जब करना चाहिए जब पूर्ण होने पर ततकाल न उठते हुए एक दो मिनट शांत भाव से बैठकर भगवान शिव जब का पूर्ण फल प्राप्त हो ऐसी प्रार्थना करना चाहिए तदो पूर्ण आच मनी से आसन के नीचे जल डाल कर उस जल को तीन बार आखों पर लगाना चाहिए तदो पूर्ण आसन से उठकर उसे ततकाल लपेट कर लग दें अन्यता आपके पूर्ण को इंद्र आदी देवता ले लेते हैं तरती चरण में आरती के समय घीका दीपक अवश्य प्रज्योलित करें क्योंकि आरती को भगवान शिव के चारों और घुमाने से हमारे जन्म जन्मांतरों के पाप नश्ट होते हैं इसी प्रकार दीपक की जियोती देखने और श्रद्दा पूर्वक दोनों हातों से आरती लेने पर मुक्ष की प्राप्ती होती है दीपक में बत्तियां हमेशा विशम संख्या में होनी चाहिए तीन, नो, एवं तेरा को छोड़ कर चतुर्त चरण की पूजा उस समय शुरू होती है जब आप दिन भर का कारे पूर्ण कर विश्राम हे तो शेहन कक्ष में जाते हैं उस समय नित्रा के पूरू बिस्तर में दो मिनट की पूजा करना चाहिए सर प्रतम 6 बार 12 जोत्र लिंग के इश्लोक का मनी मन इसमर्ण करें तदो प्रांथ 108 बार ओम नमश्वाय महा मंतर का जब करें यदि यह मंतर सोते समय तक जपा जाए तो अति उत्तम होगा यह पूजा है तो केवल दो मिनट की किन्तु इसका पूर्ण बड़ा महान बताया गया है क्योंकि रात्री में जब आप उम्नवश्वाय मंतर का जब करते हैं तो आप जितने भी गंटे रात्री में विश्राम करते हैं उस पूरे समय की गणना यह मानते हुए कि आपने उम्नवश्वाय मंतर का जब कियाए की जाती है ऐसा शास्त्रों में उल्लेकित है इसलिए बावा केलाशी के निर्देशन में शिवा मिशन न्यास ने रात्री में सोते समय और प्रात्र उठते समय उम्नवश्वाय मंतर जब का विदान न्यूंतब देनिक शिवारादना में समलित किया है इस देनिक पूजा का विवाजन चार शरणों में इस उदेश की पूर्ती के लिए किया गया है कि एक ग्रहस्त व्यक्ती भी इस पूजा में लगने वाले केवल 30 मिनट के समय में ही 24 गंटे की पूजा का लाप राप्त कर सके यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया शेयर जरूर करें जिससे अधिक से अधिक लोग लाव ले सकें और हमारे सनातन धर्म की जड़े मजबूत हो सकें बोलिये ओम नमस्चिवाज